दोस्तों, अगर मैं आपको कोई चीज़ बहुत आसानी से, आराम से और एक सरल भाषा में समझा कर निकल जाता हूं, उसका कतई ये मतलब नहीं है कि आप उस ज्ञान को, उस स्ट्रैटेजी को, उस चीज़ को कम आंकें। ज़रूरी नहीं है कि अगर मैं आपको फ्री के नाम पर एक रेगुलर वीडियोस जो प्रोवाइड करता हूं उसमें आपको कुछ स्ट्रेटजीज, व्यूज़ और टेक्निकल व्यूज़ साथ में देता हूं और सिंपलिसिटिक तरीके से कोई स्ट्रेटजी बता देता हूं, बिना ये कहे कि ये एक स्ट्रेटजी है, आप उसे अंडर एस्टिमेट मत किया करें। आज मैं करने वाला हूं इसी के रिगार्डिंग बात मेजर तौर पर। क्यों? क्योंकि मैंने पिछले कुछ दिनों से आपको लगातार तीन चार दिनों से आपको चार्ट्स के ऊपर Nifty, BankNifty की ट्रेड्स बताई थी, समझाई थी, दिखाई थी और शायद मेरे कुछ शुभ चिंतकों को वो या तो समझ नहीं आई और उन्हें ऐसा लगा कि मैं इतना सिंपल तरीके से बता रहा हूं कि वो प्रैक्टिकल मार्केट में काम नहीं आता। तो आज मैं उसके पीछे आपको लॉजिक समझाऊंगा, बात बताऊंगा, स्ट्रेटजी बताऊंगा और अगर मैं ये स्ट्रेटजी जाकर पेड प्रोग्राम्स में भी इंट्रोड्यूस कर दूं, मुझे केवल और केवल कुछ इंडिकेटर साथ में लगाने होंगे और ये बताना होगा कि ये इंडिकेटर ऐसे आप यूज़ कर सकते हो, बस इससे ज़्यादा और कुछ नहीं। ये स्ट्रेटजीज मैं पेड स्ट्रेटजीज के तौर पर भी बेच सकता हूं, बट अगर मैं आपको डेली वीडियो पर समझा रहा हूं उसकी कदर कुछ लोगों को नहीं है, या मैं ये कहूं जिन्हें बिल्कुल नहीं कुछ समझना उनके लिए आप कुछ भी कर दो उन्हें नहीं समझना। खैर, ये स्ट्रेटजी या ये सारा ट्रेडिंग आपको प्रैक्टिकली कैसे करना है उसके साथ डेली intraday video शो और भी बहुत कुछ। नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, मेरा नाम है Ishaan, swagat है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। लेकर आया हूं आपके लिए हर रोज की तरह डेली Stock market का शो। तो अगर आप चैनल पर नए हो Subscribe कर कर ऑल बेल नोटिफिकेशन आइकन जरूर दबा दो और bell notification, all bell notification icon जरूर दबाना ताकि स्टॉक स्पेसिफिक कोई भी एक्शन आप मिस ना कर पाओ चैनल पर। चैनल पर वीडियोस अपलोडेड हैं, प्लेलिस्ट है, जरूर चेक कीजिए और रेगुलरली पार्टिसिपेशन जरूर कीजिए। अब चलते हैं सीधा Nifty, BankNifty और इंडियन इंडाइसेस की closing की तरफ और हमारी उस स्ट्रैटेजी की तरफ जो शायद आपको मजाक मजाक में या डेली वीडियो पर समझ नहीं आती। विद प्रैक्टिकल स्टॉक एग्जांपल लेकर समझाऊंगा और मेजर कंसंट्रेशन रहेगी ताकि आप इस चीज़ को समझ पाएं। इसके अलावा मैं आपको ये भी बता दूं, कोई किसी को पर्सनल अटैक नहीं कर रहा हूं, बट एक चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको जो चीज़ समझानी चाहता हूं वो ध्यान से समझा करें। तो पहले चलते हैं चार्ट्स की तरफ और ये चार्ट्स इंपॉर्टेंट क्यों है वो हम बात करेंगे अभी। इंडियन इंडाइसेस की closing पहले देख लेते हैं। Nifty 0.44 पॉजिटिव, BankNifty 1.25 नेगेटिव, यानी कि आपका Nifty शायद Reliance इसे संभाल कर बैठा था इसलिए ही केवल नेगेटिव नहीं हुआ, और BankNifty में सारे बैंकिंग इंडेक्स स्टॉक्स कहीं ना कहीं वीक दिख रहे थे, बट स्टिल ट्रेंड अभी भी नहीं टूटा है, एक ओवरऑल रेंज अभी भी नहीं टूटी है। अब बात करते हैं हमारी उस स्ट्रेटजी की तरफ, स्ट्रेटजी की करते हैं बात। अब ये है आपका Nifty का चार्ट और इसे बहुत गौर से ध्यान से देखो। अब इसकी जगह आप चाहे बार चार्ट खोल लो, चाहे कैंडलस्टिक चार्ट खोल लो, चाहे एरियल चार्ट खोल लो, चाहे लाइन चार्ट खोल लो, कुछ भी खोल लो, आपको फंक्शनिंग किस हिसाब से करनी है आपको वो आनी चाहिए। अब आपको लग रहा है कि मैंने आपको सामने या आपके सामने एक एनएसई का जो शायद सारी दुनिया देखती है पहले दिन पर या पहले ही मौके पर, वो उसके ऊपर एक ट्रेड समझा दी तो वो शायद बहुत आसान होगी। गौर से सोचना, बहुत ध्यान से सोचना, क्योंकि आज मैं इंडेक्स के सभी हैवी वेट्स के ऊपर ये काम करने वाला हूँ, समझाने वाला हूँ। अब सबसे पहले Nifty की बात करते हैं। आपको तीन चार दिनों से रेगुलर मैं क्या बता रहा हूँ कि अपने लेवल्स मार्क कर कर रखो। अब मुझे इस चीज़ के ऊपर दोबारा समझाना कि अगर आप प्रैक्टिकल ट्रेड कर रहे हो, और प्रैक्टिकल ट्रेड का ये मतलब नहीं है कि आपके दिमाग में अभी ये आइडिया आया और आपने उसे इंप्लीमेंट कर दिया, नो, आपको इसके लिए रेडी होना पड़ेगा। अब ये आपका इंडेक्स है, बहुत ध्यान से सुनो, ये आपका टॉप यहाँ पर आप देख रहे हो बन चुका है और ये आपका कहीं ना कहीं बॉटम यहाँ पर बन चुका है। और मैं स्टार्टिंग पीरियड पर यहाँ पर तो कुछ करने के लिए आपको कह ही नहीं रहा। क्यों नहीं कह रहा? क्योंकि इस वक्त आपको कुछ नहीं पता। अब मुझे ये बताओ, ये लेवल एक अगर आप मार्क कर कर रख लोगे तो आपका क्या जाएगा? उसी के अगेंस्ट ये लेवल अगर आप मार्क कर कर रख लोगे आपका क्या जाएगा? ये है वो स्ट्रेटजी। ध्यान से सुनना अब मैं क्या कहने जा रहा हूं। अब ये एक आपका लेवल मार्क है। अब इसे थोड़ा सा टेक्निकल भाषा में आपको समझाऊं तो ये है वो रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस मार्क कर दी गई है, जो ये आपका इंडेक्स एज अ स्टॉक या जो भी आप जिस पे ट्रेड कर रहे हो, ये वो आपका रेजिस्टेंस मार्क कर दी गई है। यानी कि इस लेवल के ऊपर या इन लेवल तक जाते जाते हर बार वो एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी में क्रिएट हो सकता है और आपको इन लेवल्स के ऊपर ही बायर बनना है। और इसी के साथ ये वो लेवल है सपोर्ट का, ये वाला लेवल ध्यान से देखो, ये वाला लेवल। और मैं आपको रिपीट कर रहा हूं, हम प्री डिफाइंड होकर पहले से सोचकर कुछ नहीं बैठे हैं। जो कुछ हुआ वो 10 बजे तक, ये देखो 10 बजे तक अपने आप हुआ, चार्ट्स के ऊपर हुआ और उसके बाद हमने काम शुरू करना शुरू किया। अब इसका मतलब ये है कि अगर इस लेवल के ऊपर जाएगा तो हम बायर बनेंगे, इस लेवल के नीचे जाएगा तो हम सेलर बनेंगे। यानी कि हमने रेजिस्टेंस मार्क कर ली, हमने सपोर्ट मार्क कर ली, हमने टॉप डिफाइन कर लिया। अब इसके ऊपर चाहे 10 इंडिकेटर और ढूंढ लो, चाहे लगा लो, बात वही बनेगी। अब मुझे ये बताओ, जब ये एरिया यहाँ पर ट्रेडिंग के वक्त, चाहे आप यहाँ पर करते, यहाँ पर करते, जहां जहां मर्जी, मतलब ये पूरी रेंज में जहां मर्जी करते, मुझे ये बताओ ये आप सेलिंग अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट क्यों नहीं करोगे? क्योंकि आपके सामने डेज लो टूटा है, यहाँ पर आपके सामने एक सपोर्ट लेवल टूटा है intraday लेवल पर, आपके सामने वो रेजिस्टेंस जो मार्क की गई है उसके ऊपर नहीं गया, जो कि आपका स्टॉप लॉस भी पॉसिबली स्टार्टिंग में बन सकता था। और क्यों आप इसके नीचे यहाँ पर इन लेवल्स पर आप सेल नहीं कर सकते? क्या ये स्ट्रेटजी अगर मैं आपको पेड कोर्स में बताता तो आप इसे समझते ना, तो क्या आपको ये सीरियसली ना लगती? और मुझे ये बताओ, जब ये सपोर्ट, ये देखो ये सारे लेवल्स जो हैं, ये लेवल्स हालांकि स्टॉप लॉस नहीं है अभी, यहाँ पर आप सेल कर चुके हो, ये स्टॉप लॉस नहीं है, स्टॉप लॉस अभी भी इंटैक्ट यहीं पर है आपके, बट स्टिल सपोर्ट के ऊपर से वो रेजिस्टेंस मान रहा है। तो जब उसने ये आपके सामने दोबारा से रेजिस्टेंस मानी है तो आपका स्टॉप लॉस इन लेवल्स पर शिफ्ट क्यों नहीं हो जाएगा, यानी कि सपोर्ट के नाम पर। और ये सारी जर्नी, ये देखो, ये सारी जर्नी, अब मैं ये नहीं कह रहा हूं कि सारी आप जो है उसे सारी ही लो, उस सारी जर्नी के ऊपर खेलो, नो, मैं ये कह रहा हूं कि इसे ट्रेल करते रहो और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस चाहे यहाँ हिट हो, यहाँ हिट हो, यहाँ हिट हो, यहाँ जहां मर्जी, या चाहे आप ये लगा कर रखो कि जब तक वो आपका एक्चुअल स्टॉप लॉस नहीं तोड़ेगा तब तक आप इसे राइड करोगे। तो ये स्ट्रेटेजी मुझे बताइए प्रैक्टिकल नहीं है, ये स्ट्रेटेजी मुझे बताइए डिफिकल्ट थी, सिर्फ इसलिए कि मैंने इसके ऊपर आपको बहुत बड़ी-बड़ी बातें कर कर नहीं बताई, जबकि इस स्ट्रेटजी में या इस व्यू में, इस ट्रेडिंग व्यू पर एक ट्रेंडिंग मार्केट आपके सामने ट्रेंड रिवर्सल हुआ और इसे आप एक ट्रेंड, ध्यान से सुनना, इसे आप एक ट्रेंड रिवर्सल भी कह सकते हो intraday लेवल पर। क्यों? क्योंकि अगर यहाँ पर रेजिस्टेंस ऊपर की तरफ टूटती तो वो एक ट्रेंडिंग मार्केट बन जाती, और जब वो सपोर्ट नीचे की तरफ उसने जिस वक्त उसने ये तोड़ा तो वो उस ट्रेंड को नीचे की तरफ नेगेटिव कर देता, क्योंकि उसने स्टार्टिंग जो है ऊपर की तरफ करनी शुरू की थी। इसके बाद ये सारी जर्नी, ये सारी जर्नी आपकी ये आप मूवमेंट में कैप्चर कर सकते थे और कहीं भी इवन डे में भी आपके उस उन लेवल्स पर उसने जाकर हिट नहीं किया जो आपके स्टॉप लॉसेस बन सकते थे, यानी कि अब केवल और केवल आपको ट्रेल करना था। अब ये मुझे बताइए कि क्या इसमें, और इसके अलावा ये भी मैं बता दूं, कोई भी स्ट्रेटजी 100% होती ही नहीं है, कोई भी व्यू 100% नहीं होता है। आपको अपना ह्यूमन एलिमेंट, आपको अपना ह्यूमन बिहेवियर, आपको वो हर चीज़ अपने ह्यूमन तरीके से लगानी पड़ती है ताकि आप उस चीज़ को समझ सको, क्योंकि शत प्रतिशत या 100% गारंटीज तो किसी चीज़ की भी नहीं होती। और अभी जो मैंने आपको स्क्रीन के ऊपर ये कर कर दिखाया है, और ये मैं लगातार पिछले 5 दिनों से कर रहा हूँ, क्या ये प्रैक्टिकल नहीं है और क्यों प्रैक्टिकल नहीं है, इसमें कौन सी टेक्निकल चीज़ मैंने इंप्लीमेंट नहीं की। इसी के ऊपर अभी मैं स्टॉक्स भी लूंगा, बहुत ध्यान से देखना और बहुत गहरे तरीके से समझना उस चीज़ को। अब मैं इसके बाद अब आपको गेनर और लूजर के बारे में थोड़ी देर के बाद बताऊंगा। तो अब चलता हूं मैं BankNifty, क्योंकि अब मैं आपको मल्टीपल एग्जांपल्स और इसके बाद स्टॉक्स की एग्जांपल भी दूंगा। ओके, अब हम आ गए हैं BankNifty की तरफ, और ये BankNifty जो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था, अब ये देखो, ये जो लाइन आप देख रहे हो, ये वाली लाइन, ये प्रीवियस डे का जो था वो आ, जो है मार्किंग थी। इसका मतलब ये हुआ कि आपके सामने ये ट्रेंड तो नेगेटिव ही आ रहा है, यानी कि इसने ओपनिंग के वक्त ही नेगेटिव ट्रेंड देना शुरू कर दिया। बट अभी आपके पास टॉप टॉप मार्क करने के लिए कोई रेलेवेंट पॉइंट नहीं है। क्यों? क्योंकि हो सकता है यहाँ से ये ऊपर निकल जाए तो क्या करोगे? तो इसका मतलब ये है कि आप पहले उस चीज़ को, उस आपने उसके प्रीवियस लो को, यानी कि जो प्रीवियस दिन का आपका जो closing था, जो प्रीवियस आपके दिन की closing थी, आपने उसकी एक लाइन खींच कर रखी और ये और ये लाइन जो है ये प्रीवियस दिन से है, यानी कि जब इसने प्रीवियस दिन का आपका closing जो बेस पर तोड़ा, तब आपकी ये सेलिंग अपॉर्चुनिटी बन गई। यानी कि जो चीज़ हम खुद ट्रेंड के ऊपर, क्योंकि हमें दिन में अपॉर्चुनिटी नहीं मिली, आपने Nifty के ऊपर देखा होगा कि हमें दिन के दौरान वो अपॉर्चुनिटी मिली, जहां यहां पर मैं एक्सप्लेन करता हूं, जहां पर Nifty ऐसा गया, ऐसा गया, ऐसे गया, ऐसे गया, आपकी बेस लाइन यहां पर थी और फिर वो यहां पर आया और फिर वो क्रैक किया, यानी कि वहां पर आपको पास, वहां पर आपके पास एक अपॉर्चुनिटी थी जहां आपको वेट करना था, यहां तो उसने ऑटोमेटिकली दे दी। और ये जो एक स्ट्रेट लाइन आप देख रहे हो ना, बहुत ध्यान से देखो, यहां से आप देख रहे हो मार्केट ठीक ठाक इस तरीके से डाउनफॉल हो रही है, हालांकि डाउन ट्रेंड में ही चल रही है। ये, ये जो एरिया इतनी तेजी से नीचे क्यों गिरा होगा, वो इसीलिए गिरा क्योंकि उसने प्रीवियस सपोर्ट, यानी कि प्रीवियस सपोर्ट यानी कि पिछले दिन की closing तोड़ी और यहां से वो रेड होना शुरू हुआ क्योंकि उसने प्रीवियस डे तोड़ा, यानी कि प्रीवियस डे की सपोर्ट, प्रीवियस डे का जो एक closing बेसिस पर उसने लेवल बनाया था वो लेवल तोड़ा। और उसके बाद ये देखो, उसके बाद पूरा दिन उसने रिकवर नहीं किया। इसका मतलब पूरा दिन रिकवर करने के लिए फॉर अ स्टार्ट आपको ये स्टॉप लॉस, ध्यान से देखो, ये स्टॉप लॉस लगाना था और इस लेवल के ऊपर आपको इसके ऊपर बाइंग जनरेट करनी थी। क्यों? क्योंकि अब उसने वो प्रीवियस डे की जो closing बेसिस पर चीज़ तोड़ी थी वो एक रेजिस्टेंस अब वो मार्क कर देगा, क्योंकि उसने ये इतनी बड़ी जो इतनी बड़ी डाउनफॉल दी है वो आपको क्लियर कर दिया है कि वो सपोर्ट हो सकती थी, बट उसने सपोर्ट नहीं मानी और अब वो इतने भयानक तरीके से गिरा है। और जब तक ये इस लेवल पर, अब हो सकता है यहाँ से ये ऐसा ऊपर निकलना शुरू कर देता, और जब तक इसके ऊपर ऐसा निकलता ना तब तक ये बायर आपका नहीं बन सकता था। पूरा दिन वो एक ट्रेंड के ऊपर नेगेटिव रहा और नेगेटिव यहाँ पर निगेट उसे करता रहा। इसके अलावा यहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी और, ये देखो बहुत ध्यान से देखो, ये, ये जो मैंने ड्रॉ किया है ये क्या ड्रॉ किया है, ये मैंने इसलिए ड्रॉ किया है क्योंकि मुझे intraday में यहाँ पर अपॉर्चुनिटीज मिली थी, इसलिए मुझे स्पेसिफिक तौर पर आपको बताना पड़ेगा। अब मैंने ये ड्रॉ क्यों किया, अब जिसे आता है वो समझ लेगा और जिसे नहीं समझना वो अब समझो। ये एक लेवल मार्क है क्योंकि इसने intraday लेवल पर पहला सिग्नल दिया कि उसने बॉटम बनाया, फिर इससे यहाँ से रिकवर किया, हालांकि उसने प्रीवियस टॉप्स नहीं तोड़े हैं, फिर उसने दोबारा से उसे टेस्ट किया इन लेवल्स पर, और उसके बाद आपके पास दो डबल कंफर्मेशन हो गई कि ये कहीं ना कहीं बॉटम के तौर पर काम कर रहा है। और एक ओवरऑल, और मैं ये नहीं कह रहा कि 1.1 आप इसके ऊपर मार्क करो, नहीं, थोड़ा सा स्मूथ रखो, थोड़ा सा इजी रखो। ज़रूरी नहीं है कि अगर इस लेवल की वैल्यू हो 100 और दूसरा 101 नहीं हो सकता, वो 99 नहीं हो सकता, नहीं, आप 95 का वैल्यू लगा कर रखो, बट एक ओवरऑल चार्ट के ऊपर इन लेवल्स पर ये देखो इस लेवल पर उसने सपोर्ट ली। अब इसका स्टॉप लॉस लगाकर आपको ये जर्नी, चाहे वो कुछ पॉइंट्स की हो, जो मर्जी हो, बट ये जर्नी आपको प्रॉफिटेबल जर्नी मिली और एक रीजनिंग मिला। यानी कि आपको इस चार्ट पर भी मैंने एक्सप्लेन किया कि किस तरह आपने टॉप और बॉटम मार्क किए, आपने रेजिस्टेंस और सपोर्ट मार्क की, आपने एक ट्रेंड वाइज ट्रेंडिंग मार्केट को, ट्रेंड को निगेट करने के लिए मार्क किया और किस तरह आप इसके ऊपर काम कर सकते थे। अब मैं आपको स्टॉक स्पेसिफिक चीजें दिखाता हूं, बताता हूं और समझाता हूं। ये है HDFC लिमिटेड का प्लेन गूगल चार्ट है और आप इस चार्ट को देखकर आपको क्या लगता है, ये बहुत आम सा चार्ट है, इसके ऊपर ट्रेडिंग नहीं हो सकती? माफ कीजिए जो ये सोचते हैं आपको ट्रेडिंग करनी नहीं आती, ये दिक्कत है कि आपको कोई भी चार्ट में दिक्कत होती है। चार्ट केवल और केवल एक रेफरेंस पॉइंट होते हैं, चार्ट के ऊपर, इंडिकेटर के ऊपर ट्रेडिंग नहीं होती है, ध्यान रखो। और क्यों? क्योंकि वह अभी मैं समझाने वाला हूं। अब HDFC bank, मैं ये नहीं कह रहा हूं मॉर्निंग में कुछ भी हो कैसा भी हो, मॉर्निंग में पहला सिग्नल उसने वीकनेस का दिया जब उसने प्रीवियस क्लोज जो है वो तोड़ी, इस लेवल पर वो वीक हो गया। intraday प्लेयर के लिए यही काफ़ी था उसके सपोर्ट तोड़ने का एक पहला साइन, और सेल अपॉर्चुनिटी इसके साथ आप निगेट कर सकते थे, यानी कि 1105 के नीचे ही। बट अब मैं आपको ये नहीं कह रहा हूं कि आप 1105 के नीचे जो है उसे सेल कर दो। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रेटजी तो सबको पता है, और मैं ये भी रिपीट कर दूं, स्ट्रेटजी सबको पता है, कॉमन स्ट्रेटजीज ही जो है अनकॉमन प्रॉफिट्स देती हैं, ये ध्यान रखना। अब आपको इस चार्ट के ऊपर मैं आपको कह रहा हूं, यहां पर आप सोचो भी मत इसे कुछ करने के लिए, वेट करो। और आपकी वेट यहां तक होनी चाहिए थी। क्यों यहां तक होनी चाहिए थी? क्योंकि अब आपके पास एक सिग्नल मिल चुका है। ये ध्यान से सुनो, क्या सिग्नल मिल चुका है, ये बेस। अब उसने इस लेवल पर आपको सपोर्ट कर कर दिखाई है, यानी कि प्रीवियस क्लोज के ऊपर अगर ये निकलना शुरू होगा तो ये कहीं ना कहीं आपको बायर सिग्नल दिखाएगा, क्योंकि यहां से इसने एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी ट्रिगर की थी। और ये जो लेवल मैंने मार्क किया है वो रेफरेंस लिया है इन चीज का कि ये यहां पर सपोर्ट मल्टीपल 1 2 3 टाइम्स उसने लिया। अब देखो, एक सपोर्ट यहां ली, एक सपोर्ट यहां ली, दूसरी सपोर्ट उसके आसपास ली, फिर उसने बाउंस दिया, और ये मेरे पास एक रेफरेंस पॉइंट हो गया कि इसके नीचे वो वीक, और इसके नीचे 1100 और 1090 के आसपास जब ये वीक हुआ, बहुत ध्यान से सुनो, अब ये जब पचानवे के आसपास यहां पर वीक हुआ, उसके बाद की ये सारी जर्नी, और ये सारी जर्नी एक ट्रेंड के हिसाब से आई है, और कहीं भी यहां पर आप केवल और केवल ट्रेड कर सकते थे और कहीं भी आपकी अपॉर्चुनिटी ट्रिगर नहीं हुई। यहां पर आप, जैसे मैंने आपको BankNifty पर बॉटम दिखाए, यहां पर आप वो बॉटम नहीं मिला सकते या आपको वो नहीं मिला तो आपको इग्नोर करना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये है कि अब आप केवल और केवल सेल जो कर रहे हो उसे केवल ट्रेल करना होगा, और ये अपॉर्चुनिटी आपके साथ पूरा दिन रही।
मैं रिपीट कर रहा हूं, कोई भी स्ट्रेटजी 100% नहीं होती है, कोई भी चीज़ 100% नहीं होती है। और ये स्पेशली ये काम तब आता है जब आपकी एक ट्रेंडिंग मार्केट हो, तब ये ब्यूटीफुली काम होता है। और यही चीज़ के ऊपर अगर मैं आपको ट्रेंड लाइन्स ड्रॉ कर कर दिखा दूं, इसी के ऊपर मैं आपको फैंसी चीज़ें दिखा दूं, इंडिकेटर्स लगाकर दिखा दूं, वी वैप से लेकर अलग-अलग चीज़ें दिखा दूं, वॉल्यूम का ग्राफ खोलकर दिखा दूं, एक चार्ट के ऊपर आपको 10 इंडिकेटर्स खोलकर 20 मूविंग एवरेजेस की लाइन खोलकर दिखा दूं, तो शायद आपको लगेगा अरे वाह ये है वो एनालिसिस। बट अगर मैं आपको एक सिंपल गूगल चार्ट के ऊपर, जो एक नौसिखिया इंसान भी आकर पहला गूगल सर्च में करता है HDFC bank share और एंटर मारता है और उसके सामने वो ग्राफ आ जाता है, आपको लगता है ये मजाक है, मजाक नहीं है। और इसी चार्ट के ऊपर आप सोचो, आपने ट्रेंड को भी फाइंड आउट किया, ट्रेंड वाइज जो है आपने ट्रेड भी किया, उसके साथ आपने सपोर्ट और रेजिस्टेंस के हिसाब से ट्रेड भी किया, आपने प्रीवियस डे लो हाई के हिसाब से ट्रेड भी किया, आपने ओवरऑल अपने स्टॉप लॉसेस सपोर्ट रेजिस्टेंस के हिसाब से निगेट किया और भाव को तवज्जो दी, प्राइस मूवमेंट को फॉलो किया और उस प्राइस मूवमेंट के साथ अगर आपने एक ट्रेंड को फॉलो किया सपोर्ट रेजिस्टेंस के बाद, और कहीं ना कहीं वो वॉल्यूम बेस्ड आपकी ट्रेडिंग हो जाती है जब एक ट्रेंडिंग मार्केट हो जाती है। समझ रहे हो? तो आपने एक ट्रेड नहीं किया, आपने एक चीज नहीं देखी, आपने पांच पांच चीजें और उन पांच पांच चीजों के हिसाब से काम किया। बजाय इसने आपने आपने कंप्यूटर के ऊपर वो कैलकुलेशंस की, आपने अपने दिमाग पर कैलकुलेट किया और केवल और केवल आपने छोड़ दिया मार्केट के भाव को ये काम करने के लिए। इसके बाद मैं और एग्जांपल्स आपको दिखाऊंगा और मैं आपको लिटरली ये सारी एग्जांपल्स आज के दिन पे प्रूव करूंगा। अब हो सकता है कल को ऐसा ना हो, हो सकता है, तो स्टॉप लॉसेस इसीलिए होते हैं। और इसीलिए मैं आपको बता दूं, अगर आपको ये मजाक लगता है ट्रेडिंग, और मैं डेली intraday वीडियो शो जो करता हूं वो इस पर्पस से करता हूं कि कहीं ना कहीं अगर मैं आपको उल्टी सीधी चीज़ें नहीं सिखाता, आपको एटलीस्ट एक रेलेवेंट इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाता हूं। बट आपको ये आदत पड़ चुकी है कि जब तक एक स्ट्रेटजी के ऊपर या एक चीज़ बताई ना जाए कि स्ट्रेटजी है ये फ्री स्ट्रेटजी, intraday लेवल पर आप 15 मिनट में बीस हज़ार रुपये कमाओ, ये कमाओ, वो कमाओ, इन जैसे टॉपिक्स जब तक आपको ना दिखाए जाएं, इन जैसी चीज़ें आप ना देखो, आप पेड प्रोग्राम्स जाकर ज्वाइन ना करो, तब तक आप मानते ही नहीं हो कि कोई स्ट्रेटजी कारगर भी हो सकती है। चलिए एक चीज़ और देखते हैं, kotak bank को देखते हैं। और मैं ये हैवी वेट्स इसलिए उठा रहा हूं क्योंकि आपका BankNifty और आपका Nifty जिसकी बदौलत खड़ा था उसके बारे में भी बात करेंगे। अब देखते हैं पहले kotak bank के ऊपर। अब ये है हमारा कोटक महिंद्रा बैंक और पहले इस चार्ट को देखो, बहुत ध्यान से देखो और समझो मैं आपको अभी तक क्या समझाता आ रहा हूं। क्या इस चार्ट के ऊपर आप प्रैक्टिकल ट्रेड नहीं कर सकते थे? बिल्कुल कर सकते थे। ध्यान से देखो। अब आपने पहली चीज मैंने आपको क्या सिखाई, प्रीवियस क्लोज। अब इसके ऊपर नजर रखो, डॉटेड लाइंस आप देख पा रहे होंगे, इसे मैं और नहीं छेड़ूंगा। अब इस डॉटेड लाइन के हिसाब से आप ये ध्यान से देखो, इसके ऊपर ये देखो ये लेवल आपका मार्क हो चुका है, ये है वो टॉप का लेवल, यानी कि इस टॉप के लेवल के हिसाब से इसके ऊपर अगर ये मार्केट जाएगी तो आप बायर बन जाओगे। बट इस लेवल को प्रीवियस क्लोज, अभी तक मैंने आपको Nifty, bank Nifty, HDFC bank सभी पर दिखाया, यानी कि अब इसने जब ये वाला लेवल तोड़ा उसके बाद ये सारी जर्नी कितनी डिफिकल्ट थी आपके लिए समझना, कितना इसमें वॉलेटिलिटी आ गई, क्या आया, कुछ भी नहीं आया। और इमेजिन करो ये मार्केट इतनी स्मूथ हमेशा नहीं चलती है, बट मैं आपको ये कह रहा हूँ, इसके अलावा ये भी आपको बता दूं, आपके पास एक अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, दो मिल सकती है। अब इसका ये मतलब नहीं है आप पूरा दिन उसके ऊपर ट्रेड करते रहो, आप अपना पीस ऑफ केक लो, उसके बाद जो एक सिग्नल आता है, सपोज करो आपने यहाँ पर सेल कर दिया इसे और उसके बाद यहाँ पर कवर कर दिया, यहाँ पर किया, जो मर्जी किया, उसके बाद बाइंग की वेट करो, जो ये बाइंग का सिग्नल है इसकी वेट करो और फिर उसके ऊपर ट्रेड करो। हो सकता है किसी दिन ये ऊपर जाएगा और तब आपको वो ट्रिगर मिलेगा बाइंग का। हो सकता है आप सेल नहीं करना जानते, आपको बाइंग करना है, तो जब तक बाइंग का सिग्नल नहीं आता उसकी वेट तो करनी पड़ेगी। और kotak bank के ऊपर आई थिंक एक जो चार्ट, जो मैं अपनी Stock Market Bible पर भी चीख चीख कर बोलता हूं कि एक चार्ट देखकर आपको समझ आना चाहिए कि क्या करना है, कैसे करना है, वो शायद आपको कहीं ना कहीं इस kotak bank पर पहले ही दिखा। अब चलते हैं Nifty जिसके सहारे खड़ा हुआ था वो था Reliance. अब Reliance का चार्ट भी मैं आपको समझाता हूं, उसमें तो बाइंग अपॉर्चुनिटी भी शायद आपको दिख जाएगी। अब ये रहा हमारा Reliance इंडस्ट्रीज। अब बहुत गौर से देखो, अब मैं इसके ऊपर, अब हालांकि आपको ट्रेंड नहीं मिला, बट इसके ऊपर आपको पता है कम से कम आपके पास दो अपॉर्चुनिटीज थी। आपके पास ये दो अपॉर्चुनिटीज कैसी थी वो ध्यान से देखो। आपके सामने ये आपको एक मूवमेंट मिल गई और उसके बाद एक फॉल भी दिख गई, यानी कि अब ये वो पहला साइन है आपका इसे बाय करने का। बहुत ध्यान से सुनो, और इसमें, इसमें आपको ट्रेंड नहीं मिला, ध्यान, ध्यान से सुनो, जिस तरह आपको पहले ट्रेंडिंग मार्केट में एक ट्रेंड मिल गया, आपको यहाँ पर नहीं मिला, तो इस हिसाब से आपको एग्जिट करना भी आना चाहिए। और मैं केवल ये एक चीज़ आपको बता रहा हूँ कि आप एक चार्ट के ऊपर सिग्नल कैसे जनरेट करवा सकते हो। आपको इस टॉप के ऊपर, क्योंकि इसने यहाँ पर बॉटम बना दिया था, आपको एक अपॉर्चुनिटी मिल गई। उसके बाद यही अपॉर्चुनिटी, बहुत ध्यान से देखो, आपकी यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको मिली एक सेलिंग अपॉर्चुनिटी के लिए। अब जब आपका ये इंडेक्स, आपका मार्केट यहाँ तक पहुंचा, आपको बाइंग सिग्नल यहाँ पर जनरेट मिला, उसके बाद इसने किया कुछ नहीं, बहुत थोड़ी सी मूवमेंट है। हालांकि अगर वो थोड़ी मूवमेंट 10 पॉइंट की है केवल और केवल, क्योंकि अगर आपकी मार्केट टोटल, ये पूरा आपका स्टॉक जो है 1900 का लो और उन्नीस सौ सैंतालीस का उसने हाई बनाया है, तो उसने टोटल 47 पॉइंट्स लिए हैं और 47 पॉइंट्स पर भी आपकी 30 पॉइंट्स के ऊपर आपकी बाइंग जनरेट हुई है। तो यानी कि उसने कहीं ना कहीं फिर भी आपको 17 पॉइंट्स की जर्नी दे दी है इस पॉइंट पर। उसके बाद जब इस सिग्नल पर, ध्यान से देखो, इस लो पर 1920 पर ये था, जो इसका ये देखो 1920 वाले लेवल से ये जो मार्क हुआ, उसके बाद अगर 1900 तक लेवल इसका लो यहाँ पर दिखता है आपको, तो आपके पास स्टिल यहाँ पर भी 20 पॉइंट की जर्नी मिली, यानी कि 17 पॉइंट ऊपर 20 पॉइंट नीचे। और मैं कह रहा हूं आपने दोनों तरफ पाँच पाँच रुपया भी कमाया होता तो भी आपको 10 मिल गया होता। 10 भी छोड़ो, अगर आप एक साइड ही काम करते हो तो आपको 5 रुपया मिला होता। मैं ये नहीं कह रहा हूं आपको प्रॉफिट कितना हो सकता था, मैं आपको ये चीज़ कह रहा हूं कि स्ट्रैटेजी जो होती है वो ज़रूरी नहीं होती कि हर बार बोलकर बताई जाए। एक कॉमन स्ट्रैटेजी, एक कॉमन सेंस के साथ भाव को तवज्जो देकर काम किया करो। उसके बाद जो मैंने आपको पहले अभी थोड़ी देर पहले आपको समझाया था कि जो प्रीवियस रेजिस्टेंस हो जाती है वो सपोर्ट का काम और सपोर्ट रेजिस्टेंस का काम भी करती है अकॉर्डिंगली। अब यही लेवल जो मैंने आपको प्रीवियसली मार्क कर कर दिखाया, अब ये देखो, अब इस लो के ऊपर आप कभी भी मैनेज नहीं कर सकते इस चीज़ को। बहुत ध्यान से सुनो, इस लो का कोई रेलेवेंस रेफरेंस पॉइंट नहीं है। क्यों? क्योंकि आपने पहले BankNifty पर शायद देखा था और शायद एक स्टॉक पर और भी देखा था जहां आपके पास डबल कॉन्फर्मेशंस थी कि उसने दो बार बॉटम टेस्ट किया और फिर वो ऊपर निकला। वहां पर आप जो है बॉटम का एक बेस लाइन बना सकते थे ताकि वो आपकी सपोर्ट का काम करती, यहां पर नहीं था। तो यहां पर आपकी उस सेलिंग जोन का जो सपोर्ट का काम कर रहा था अब रेजिस्टेंस का काम करेगा, आप इसका बेस ले सकते थे। यानी कि 1925 के आसपास, 1920 के आसपास जब ये आपका स्टॉक यहाँ पर था, उसके बाद 1940 तक जब ये लेवल दोबारा से गया, इसके पास एक और बाइंग अपॉर्चुनिटी आप ढूंढ सकते थे, आपको मिली। यानी कि इस लेवल पर एक अपॉर्चुनिटी, इसके बाद यहाँ अपॉर्चुनिटी और उसके बाद यहाँ पर अपॉर्चुनिटी, तीन अपॉर्चुनिटीज आपको इसी के ऊपर मिली और दो बायर्स के लिए एक सेलर्स के लिए आप अकॉर्डिंगली मैनेज कर सकते थे। मुझे ये बताओ, क्या ये वर्किंग, क्या ये प्रैक्टिकल स्ट्रेटजी नहीं है? भाई आप प्राइस एक्शन के ऊपर सपोर्ट रेजिस्टेंस के साथ, उसके साथ साथ आप ट्रेंड को, उसके साथ साथ आप डेज लो हाई को, प्रीवियस डे के लो हाई को, उस सारी चीज़ों को निगेट कर कर ये काम कर रहे हो। और जिन लोगों को ये अभी भी प्रैक्टिकल नहीं लगता उनके लिए share market शायद प्रैक्टिकल नहीं हो सकती। और यही वो चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। लोग पूरे के पूरे सेमिनार्स ले लेते हैं, वेबिनार्स ले लेते हैं, पूरी की पूरी कोचिंग क्लासेस ले लेते हैं केवल और केवल ये समझाने में कि सपोर्ट क्या है और रेजिस्टेंस क्या है, और यही है मार्केट में। जब मैं आपको Stock Market Bible की बातें भी बताता हूं, उसमें भी मैंने हमेशा यही कहा है कि इंडिकेटर्स पर जोर मत दो, भाव पर जोर दो, ट्रेंड पर जोर दो, सपोर्ट रेजिस्टेंस। और मार्केट है क्या? मार्केट में आपको सही स्टॉक सिलेक्शन आनी चाहिए। और यहां पर क्योंकि intraday लेवल पर बात हो रही है, intraday लेवल पर क्या करना होता है? intraday लेवल पर वो भाव को तवज्जो देनी होती है जो आपका स्क्रीन पर बोल रहा है। और इन स्ट्रेटजीज के या इस स्ट्रेटजी के ऊपर जब आप प्राइस एक्शन के ऊपर खेल रहे हो, आप एक ट्रेंडिंग मार्केट के ऊपर खेल रहे हो, हाँ रेंज बाउंड आएगी, रेंज बाउंड मार्केट आएगी, आपको एक दो दिन में पता लग जाएगा कि वो स्ट्रेटजी काम नहीं करेगी और तब हम डिफरेंट स्ट्रेटजी ढूंढ सकते हैं। बट जब आपकी लेवल्स, जब लेवल्स टूटते हैं, स्पेशली सपोर्ट रेजिस्टेंस वाले लेवल्स टूटते हैं, इंपॉर्टेंट लेवल्स टूटते हैं, वो आप इग्नोर नहीं कर सकते। सपोर्ट रेजिस्टेंस जब हम नॉर्मली स्विंग ट्रेड या दो चार दिनों की ट्रेड करते हैं तो ये कंप्लीटली एक डिफरेंट चीज़ हो जाती है। बट यहाँ पर बात चल रही है intraday की, ये intraday डेली वीडियो शो है और उस हिसाब से आपको ये स्ट्रेटेजी समझाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद है आपको ये कॉन्सेप्ट तो समझ आ गया हो। मुझे यकीन है कि वीडियो तो काफी लंबी हो चुकी है, बट हम अपना डेली intraday वीडियो शो भी नहीं छोड़ सकते, तो अब उसके बारे में भी बात कर लेते हैं। और उम्मीद है आपको ये स्ट्रेटजी, उम्मीद है आपको विद एग्जांपल्स, उम्मीद है आपको ये सारा कुछ समझ आया हो। और अब आप इसे ज़्यादा सीरियसली लो। जब मैं आपको डेली वीडियो शो पर चीज़ें बताता हूँ, समझाता हूँ, आप उसे और सीरियसली लो। और कहीं ना कहीं अगर आप टेक्निकल्स पे आप अपने आप को ये लगता है आपको कि आपको केवल केवल 20 इंडिकेटर्स खोलकर 10 लाइनें खींचकर आपको काम करना है, तो वो भी शायद बदल के देखो। एक हफ्ता एक सिंपल तरीके से भाव के ऊपर ट्रेड करना सीखो, सीखो या कर कर देखो, आपका पूरा एक नज़रिया बदल जाएगा मार्केट को देखने का। खैर, अब बात करते हैं इंडियन इंडाइसेस की closing और गेनर लूजर्स की। तो हमारे गेनर्स में जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं Tech Mahindra, Hindalco, HCL Tech, JSW Steel, Reliance. अब इसमें wipro नहीं आ रहा है क्योंकि wipro ने उतनी ज़्यादा मूवमेंट नहीं दी, बट पॉजिटिव ब्रेकआउट। wipro के बारे में मैंने जब इस संडे को स्टॉक स्पेसिफिक ट्रेडर्स व्यू दिए थे वहां पर मेंशन किया था आईटी के साथ साथ wipro. अब आईटी में आपका टेक महिंद्रा, एचसीएल टेक आ रहे हैं, इसके साथ wipro हालांकि पॉजिटिव ही था और अच्छा ब्रेकआउट भी देकर आया है। वहां पर भी मैंने मेंशन किया था कि wipro अभी भी मुझे और ज़्यादा एक्सपेक्टेशन है उससे, बट यहाँ पर टेक महिंद्रा, एचसीएल टेक यहाँ पर आ रहे हैं, इसका मतलब it sector आपका पॉजिटिव में है, आपका it sector positive में है, इसका मतलब आपको इंडेक्स मैनेज हो रहा था इसके साथ भी। और इसी के साथ आप ये भी देख सकते हो कि ये सारे स्टॉक्स जो है वो पॉजिटिव मोमेंटम में जा रहे हैं। इसके अलावा हिंडाल्को इस लिस्ट में आ रहा है, जेएसडब्ल्यू इस लिस्ट में आ रहा है, और वही बात मेटल, मेटल के ऊपर नज़र रख सकते हो। सेल ऑलरेडी पहले आया हुआ था आपका मोमेंटम में, उसके साथ जेएसडब्ल्यू, हिंडाल्को, टाटा स्टील, ये सभी स्टॉक्स। Reliance आपका इंडेक्स मैनेज कर रहा था, Reliance के ऊपर तो मैंने आपको ट्रेड भी समझाने की कोशिश की है और उम्मीद है आपको वो समझ आया हो। इसके अलावा ये भी ध्यान रखो आपकी मार्केट जो है वो चाहे Reliance बचा रहा है चाहे आईटी बचा गया, बट स्टिल ये देखो ये जो closing है दस आठ सौ पंद्रह, ये फिर भी पॉजिटिव है सैंतालीस पॉइंट पॉइंट फोर फोर। अब ये दो सौ डी एम ए से ज़्यादा दूर नहीं है और ये 200 D M A about I think normal circumstances में 40 50 60 के ऊपर ये यानी कि 840 50 60 के ऊपर ये रेजिस्टेंस मान रहा है अभी तक, बट स्टिल 200 डी एम ए आसपास है। और एक बार वो 200 डी एम ए इसका क्रॉस हुआ तो ये स्टॉक या आपका इंडेक्स जो है वो वापस एक तरह से एक जर्नी आपको दिखा सकता है। इसके अलावा लूजर्स में Power Grid, Bajaj Finance, HDFC bank, ICICI bank, HDFC। अब इसके ऊपर हम आपके सामने जो बैंकिंग का मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ, बैंकिंग सेक्टर ओवरऑल वीक था, उसमें ये प्रमुख तौर पर एचडीएफसी मैंने आपको चार्ट्स के ऊपर भी समझा दिया। और इसके अलावा बजाज फाइनेंस, बजाज फाइनेंस आपको याद होगा मैंने वीकेंड पर आपको बताया था कि आपको एक पर्टिकुलर लेवल के ऊपर ही बाय करना है और उसके पहले आपको इससे मैसअप नहीं करना है। इसके अलावा जिन लोगों को स्टॉक स्पेसिफिक वीडियोस चाहिए होते हैं, इस संडे को मैंने वीडियोस अपलोड की थी। एग्जांपल के तौर पर आज मुझे येस बैंक के रिगार्डिंग, अ, Twitter पर क्वेरीज आ रही थी कि उन, अ, जो एक रिसेंट लॉन्च हुआ है बारह तेरह रुपये में, उसे लेना चाहिए या नहीं, ऑल दैट। भाई मैं फंडामेंटल गाय नहीं हूँ, मुझे ये फंडामेंटल्स का बिल्कुल आइडिया नहीं रहता, मुझे टेक्निकल्स के ऊपर ही काम करना आता है और मैं टेक्निकल्स के ऊपर ही बहुत रिलाई करता हूँ और इसीलिए मैं टेक्निकल्स को ही ज़्यादा प्रमोट करता हूँ। और टेक्निकल्स हमें येस बैंक के ऊपर क्या बता रहे थे, येस बैंक के ऊपर बता रहे थे सेल और ब्रेकडाउन, और इसके रिगार्डिंग मैंने आपको संडे वाली वीडियो पर भी बता दिया था और पहले से कंप्लीटली बताता आया हूँ।
और इसका मतलब ये है कि इस हिसाब से आप आज जो ये 12-15 परसेंट जितना भी ये डाउन था आपका इंडेक्स, आपका येस बैंक, वो टेक्निकल के हिसाब से ही था। तो आपको बाय करना चाहिए या नहीं वो आप अपने हिसाब से देखो। मैं अपने जो व्यू देता हूँ हमेशा वो टेक्निकल के हिसाब से देता हूँ। और इसी के ऊपर बात कर लेते हैं हम Nifty फिफ्टी, यानी कि नेक्स्ट Nifty फिफ्टी आपका पॉइंट थ्री फोर पॉजिटिव था, मिड कैप पॉइंट वन एट नेगेटिव था, ऑटो पॉइंट सिक्स सिक्स पॉजिटिव था। ऑटो पर नज़र रख सकते हो। इसके अलावा BankNifty के ऊपर हम देखते हैं, BankNifty जो था आज नेगेटिव था 1.25, इसमें गेनर्स में स्टिल आ रहा है एक्सिस बैंक, बट स्टिल बहुत अच्छी बात है एक्सिस बैंक के ऊपर। आई होप कोई न्यूज़ नहीं थी, बट ओवरऑल इसके अलावा आपका सारा इंडेक्स जो है negative, bank of Baroda, Federal Bank, H D F C bank, I C I C I bank, R B L. R B L ये देखो, आपको याद होगा 195 वाले लेवल्स पर जब ये मार्केट पहुंच गई थी आरबीएल को लेकर, आपको याद होगा 181 का एक लेवल था जिसका ब्रेकआउट, और ये वैसे ही लेवल है जैसे यहाँ पर मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं कि एक लेवल, जैसे सपोज ये एक वो लेवल था, इसके नीचे ब्रेकडाउन। अब वैसे ही आरबीएल का ब्रेकआउट का लेवल था 181, आपको याद होगा, उसके बाद 195 तक जर्नी गई, उसके बाद 200 लेवल की रेजिस्टेंस उसके सामने खड़ी थी। और मैंने ये भी बोला था कि एक पर्टिकुलर लेवल, अब मुझे एक्जैक्टली लेवल्स याद नहीं है कि 200 के आसपास उसके ऊपर आप बाय कर लेना, अभी आप इसे छोड़ भी सकते हो। उसके बाद क्या हुआ, लौट के बुद्धू घर को आए 180 के नीचे, और अब ये 175, 174 के नीचे अगर जाएगा तो वो प्रीवियस हिसाब से ब्रेकडाउन दोबारा से दे देगा। तो ध्यान रखना, अब ये सपोर्ट के नज़दीक फिर से खड़ गया है। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ हर बार ऐसा होता है, क्योंकि यहाँ पर जब मैंने आपको पहले इंडेक्स के ऊपर ट्रेड समझाई है वो intraday लेवल पर समझाई है, जो इन पर जैसे आरबीएल पर या ये स्टॉक स्पेसिफिक व्यूज में ट्रेडिंग के लिए लेता हूँ वो मैं intraday लेवल्स पर नहीं लेता हूँ, लेवल उसके कुछ दिनों के हिसाब से होते हैं और उसे हम इंप्लीमेंट करते हैं। जैसे मैंने आरबीएल का 181 से जर्नी आपको दिखाई थी और उसी तरह रिवर्स जर्नी। इसी तरह जैसे icici bank, अब 350 आपको लेवल याद होगा, फिर से वो सपोर्ट लेवल्स के नज़दीक खड़ा है और क्लोजिंग बेसिस पर उसने नहीं तोड़ा है। आपको याद होगा 375 तक की जर्नी और उसके बाद फिर ये वीक, अब ये 350 तक, और वो intraday लेवल्स नहीं है, हालांकि intraday लेवल्स पर भी आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। तो ये हमेशा आप ध्यान रखना। इसी के साथ मुझे याद आया icici bank हमने नहीं देखा चार्ट्स के ऊपर, और वैसे ही चार्ट्स के ऊपर जैसे मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया है बाकी सारे, कि आप किस तरह आप एक ट्रेंड के ऊपर आप, आप एक ओवरऑल ट्रेड सेटअप समझ सकते थे, स्ट्रेटेजी समझ सकते थे। अब मैं icici bank के ऊपर भी करना चाहूँगा उसे। अब यहाँ देखो, ये है icici bank, फिर से वही बात, प्रीवियस क्लोज क्या थी और उस प्रीवियस क्लोज के नीचे जाते ही, हालांकि ये लाइन थोड़ी सी हिल गई है बट अब ये डॉटेड लाइन आप देख सकते हो, प्रीवियस क्लोज के जाते ही ये आपका जो है स्टॉक नेगेटिव और आराम से सेलिंग अपॉर्चुनिटी। इसका मतलब ये कि जब ये इसके ऊपर निकलता तब ये आप intraday लेवल पर बाई की अपॉर्चुनिटी तलाश सकते थे, आप इसके ऊपर ले सकते थे। पूरा दिन ये कहीं भी बाइंग अपॉर्चुनिटी क्रिएट ही नहीं हुआ और यही मैं आपको कंटिन्यूसली चीज़ समझा रहा था। icici bank रह गया था, मुझे लगा शायद किसी को डाउट ना हो तो मैंने icici bank भी जो है इसके साथ उठा लिया। अब हम देख रहे हैं 52 वीक हाई और लो। मैं जानता हूँ आज वीडियो बहुत बड़ी हो गई होगी और मुझे कल परसों किसी ने कहा भी था कि अगर आपको ज़्यादा व्यूज़ चाहिए, ज़्यादा लोग आपकी वीडियोस देखें तो आपको कहीं ना कहीं वीडियो छोटी बनानी चाहिए, और मैंने उन्हें जवाब दिया था जो मैं अभी देने वाला हूँ। मेरा एक क्लियर फंडा है, मैंने छोटी वीडियोज़ बनाकर आपको वीकेंड पर दे दी और वहाँ पर मैंने आपको एक ट्रेडिंग व्यू दे दिया और अकॉर्डिंगली लेवल्स बता दिए।
बट मेरा एक शुरू से हमेशा एक पर्पस रहा है कि जब तक एक चीज़ मैं आपको पूरी तरह से एक्सप्लेन ना कर दूं तब तक मुझे शांति नहीं मिलती। जैसे स्ट्रेटजी वाली बात आई और मुझे लगता है आज मैंने आपको अच्छे से चीज़ समझाई है, और जब तक मुझे वो अपने हिसाब से मुझे वो चीज़ जब तक मैं समझा ना दूँ, जब तक मुझे लगता है कि मैं समझा ना दूँ, मुझे ऐसा लगता है कि आप एक अधूरा ज्ञान लेकर यहाँ मार्केट में या मेरे से तो मत जाओ कम से कम। तो उम्मीद है आप इस चीज़ को समझ पा रहे होंगे। मीनवाइल अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक कर दो। अगर आप चैनल पर नए हो, Subscribe नहीं किया तो Subscribe कर दो। लिंक्स डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे हर प्रकार के, आप अपनी अकॉर्डिंगली नीड्स के हिसाब से आप ज्वाइन कर सकते हो। अब बात कर रहे हैं फिफ्टी टू वीक हाई की। डिक्सन टेक्नोलॉजीज, ब्रिटानिया, ये लगातार दो दिन हो गए हैं, तीन दिन हो गए यहाँ पर आ रहे हैं। L N T Infotech, Reliance India, Reliance आपका, doctor Lal path, B S F, Escorts, अब ये रोज़ आ रहे हैं। अब, अब वही बात जो मैं आपको हमेशा समझाता हूँ, एक स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स के ऊपर नज़र रख सकते हो। एस्कॉर्ट्स के ऊपर आज मैंने हालांकि Twitter पर भी इसके रिगार्डिंग एक चीज़ बताई थी, आपको यहाँ भी बता देता हूँ। मैंने Escorts last to last week I think दस चालीस के ऊपर बाय करने के लिए कहा था, इसका ब्रेकआउट था उस वो लेवल पर। उस वीडियो पर बिलीव मी डेढ़ सौ व्यूज़ आए थे, और डेढ़ सौ व्यूज़ भी तब आए थे जब नॉर्मली हमारे व्यूज़ इससे डबल या ट्रिपल हो जाते हैं, स्पेशली स्टॉक स्पेसिफिक। इस स्टॉक के ऊपर या तो लोगों का इंटरेस्ट इतना कम था। अब ये भी हमेशा सोच कर रखो कि जब मैं किसी स्टॉक को लेता हूँ, ज़रूरी नहीं है वो हमेशा पब्लिक डिमांड पर ही लेता हूँ। कई बार कोई ऐसे स्टॉक्स भी होते हैं जो ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के कगार पर होते हैं। जैसे बी एस एफ मैंने लास्ट टाइम टेलीग्राम चैनल पर भी बताया था और डेली वीडियो पर भी बताया था, और B S F I think बारह साढ़े बारह सौ पे आसपास बताया था, जब भी बताया था साढ़े तेरह सौ पर अपना फिफ्टी टू वीक हाई बनाकर खड़ा है। और तब भी मैंने आपको मेंशन किया था, जैसे बी एस एफ ने पहले दिन आपने दो ढाई परसेंट की जर्नी दिखा दी थी, मैंने तब भी मेंशन किया था कि जब तक स्टॉप लॉसेज इंटैक्ट हैं एक स्टॉक जो है वो अपना ट्रेंड नहीं तोड़ता। तो बी एस एफ के ऊपर और एस्कॉर्ट, एस्कॉर्ट आपके सामने सौ पॉइंट्स के ऊपर जर्नी लेकर खड़ चुका है। हालांकि दिन में वो वीक हुआ बट उसने वापस से उसने कहीं ना कहीं ये देखो रिकवरी कर दी। इसके अलावा आई ओ एल केमिकल, इसके ऊपर डिविडेंड की न्यूज़ चल रही थी, Newest Land, Tata Communications, Balaji Amines, Lawrence Lab. इसके अलावा एक चीज़ और, क्लेरियन केमिकल, सुरविन फार्मास्यूटिकल्स, इसके ऊपर भी आप फार्मा, बायोकॉन, Reliance इंफ्रास्ट्रक्चर, यहाँ पर आप बहुत देख रहे होंगे कि फार्मा स्टॉक्स फिर से आने शुरू हो गए हैं। और इसे आप इत्तेफाक कह दो या जैसे मर्जी, हमारे पास, मैंने आपको लास्ट टाइम कहा था हम एक, एक फार्मा स्टॉक बाय कर रहे हैं, हमने तब तक दो फार्मा स्टॉक्स ऑलरेडी बाय कर लिए हैं। अब ये एक इत्तेफाक कह लो, बट इसके रिगार्डिंग मैंने आई थिंक टाइमली आपको अपडेट कर दिया था। और ये चीज़ें आप हमेशा रखो, कोई भी व्यू जो है परमानेंट नहीं होता। जैसे मैंने आपको, अगर मैं गलत नहीं हूँ, तेईस जून के आसपास इसके रिगार्डिंग बताया था कि फार्मा से हम एग्जिट कर चुके हैं, और अब मुझे नहीं लगता सिलेक्टिव स्टॉक्स के ऑब्वियसली कि मुझे अब इसमें अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दिख रही हैं। बट दस दिन के बाद हमें इतनी अपॉर्चुनिटीज़ उसमें दिखी कि हमारे पर्सनल होल्डिंग में, जबकि हम स्टॉक्स तीन चार टोटल होल्ड कर रहे हैं, उनमें से दो हमें फार्मा के लेने पड़ गए। क्यों? क्योंकि वो चार्ट्स हम इस हिसाब से बता रहे हैं। और इस लिस्ट में भी देखो कितने सारे आपके फार्मा स्टॉक्स आके खड़े हो चुके हैं। तो सिलेक्टिव फार्मा के ऊपर नज़र रखो और कुछ अंडर वैल्यूड फार्मा स्टॉक्स भी हैं और under valued in the sense जिनमें वैल्यू है और कहीं ना कहीं आप उन्हें बाय कर सकते हो क्योंकि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, टेक्निकल स्ट्रॉन्ग है, वैसे स्टॉक्स आप नज़र रख सकते हो। इसके अलावा आज वीडियो बहुत बड़ी हो चुकी है नॉर्मल सर्कमस्टांसेस से भी, बट मुझे लगता है आपको पसंद आई होगी। आपको जो मैं चीज़ समझाने की कोशिश कर रहा था आपको वो समझ आया होगा और आप नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर अपनी व्यू, अपनी राय देंगे। इसके अलावा वीडियो को लाइक करना मत भूलना है, चैनल को Subscribe कर लीजिए, ऑल बेल नोटिफिकेशन जरूर दबा दीजिए। डिस्क्रिप्शन में सभी प्रकार के लिंक्स आपको मिल जाएंगे और वो लिंक्स को आप अकॉर्डिंगली पढ़ो, देखो। इसके अलावा वीडियोस भी हैं डिस्क्रिप्शन में, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, वो भी देखो और अकॉर्डिंगली हमेशा इस चैनल पर एज अ टीम पार्टिसिपेट करो, एज अ नंबर नहीं। धन्यवाद।